इट डाट फ्रॉक काफी अजीब नाम है ना ये नाम मार्क ट्वेन के उस विचार से प्रभावित हुआ है जिसमें उन्होंने कहा है अगर आप दिन की शुरुवात मेंड़क खाने से करेंगे तो आपको इस बात की तसली होगी कि आपने दिन का सबसे बुरा काम कर दिया है इस किताब में लेखक ने मेंड़क की तुलना आपके सबसे बड़े और महत्वपूर्ण काम से की है ये बुख समवरी देखने के बाद आपको प्रोक्रास्टिनेशन खतम करने के सारे रास्ते पता चल जाएंगे जिससे आपकी शम्रता बढ़ेगी प्रोक्रास्टिनेशन याने महत्वपूर्ण काम को बिना वजह टालना चलो मैं इस किताब को नॉलिज को सिंप्लिफाई करने की शुरुवात करती हूँ eat that frog को हम दो हिस्सों में बात कर सकते हैं पहले भाग में हम importance of planning के बारे में जानेंगे ये पार्ट आपको प्रोक्रास्टिनेशन को पहले ही स्टेज में खतम करने में मदद करेगा ये पार्ट में हम goal setting, parato principle, the sahara desert के बारे में जानेंगे दूसरे भाग में हम execution strategies के बारे में जानेंगे जो प्रोक्रास्टिनेशन को काम के बीच में आने से रोकेंगे आईए हम part 1 को समझते हैं goal setting प्रोक्रास्टिनेशन को मात देने का सबसे अच्छा तरीका है goal set करके जब आप goal की एक list बनाते हो, तब आपको कौन से काम महतपपूर्ण है, उस बात की clarity आ जाती है और फिर आप उन कामों को prioritize दे सकते हो उन priorities के हिसाब से आप हर एक दिन का planning कर सकते हो बहुत लोग planning नहीं करते, ये सोच कर कि planning में काफी वक्त लगता है लेकिन आपको ये बात याद रखनी चाहिए, कि planning के 10 मिनिट आपके कारियव करते समय 90 मिनिट बचा सकते है इसलिए आप planning की शुरुवात कीजिए, आप उन activities के list बनाईए, जो मुख्य गोल पूरे करने के लिए आपकी मदद कर सकता है ये list बनाने के बाद उस पे parato principle apply कीजिए parato principle कहता है आपके 20 प्रतिशत काम आपको 80 प्रतिशत परिनाम देंगे मैं parato principle आपको एक उधारन से समझाती हूँ मानते हैं मुख्य गोल तक पहुचने के लिए आपको युवा लोगों को सोशल मीडिया पर प्रडक्स पेचने है सोशल मीडिया साइट के list है facebook, instagram, snapchat, linkedin, periscope, twitter, youtube, tumblr, pinterest, y लेकिन आप आकड़ों को देखेंगे तो आपको ये बात पता चलेंगी कि यंग्स्टर, instagram और snapchat सबसे ज़ादा इस्तमाल करते हैं ये 20 प्रतिशत activities आपको 80 प्रतिशत परिनाम देंगे instagram और snapchat के कार्य को आपको सबसे पहले करना होगा procrastination की और एक बड़ी वज़ा है जब आपको अपने goal शुरवात में काफी बड़े लगे इस समस्या से कैसे ने पड़े ये हम सहरा desert के example से समझते हैं सहरा desert की लंबाई पासो मेल है और पीच में कही भी पानी या खाने का नामों निशान नहीं है 1300 से भी जादा लोग रेगिस्तान में अपनी जान कवा चुके है इस समस्या को सुलजाने के लिए French ने रास्ते पर 55 ग्यालोनों के oil drum हर 5 किलोमेटर पर लगाए जिस वजह से आप दिन में कही भी हो आप एक वक्त पे दो oil barrel देख सकते हो एक जो अपने पार किया हुआ है और जो 5 किलोमेटर आगे है रास्ते पर बने रहने के लिए इसी चीज़ की जरूरत थी एक समय एक oil barrel को लेने की वज़र से लोग दुनिया का सबसे बड़ा रेगिस्तान पार कर गये इसी तरह अपने गोल पर procrastination नहीं करने के लिए गोल को छोटे हिसों में तोड़ा इस पार्ट को summarize करते हैं पहले अपने गोल सेट कीजिए एक बार गोल सेट हो गये कार्य की list बनाईए उस list को छोटे करने के लिए पराटो प्रंसिपल का इस्तमाल कीजिए और फिर आपके गोल के छोटे हिसे बनाईए अगले पार्ट में हम execution strategies के बारे में जानेंगे जो procrastination को काम के बीच में नहीं आने देगा इस किताब के पार्ट टू मिस नहीं करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए Keep reading, Keep growing